हेल्लो प्रेंट, स्वागत आपका बैडल तुरू दा हैवेंड की एक और शानदार एपिसोड एक्स्प्लेंड वीडियो में सो बिना देरी के चलिए एपिसोड को शुरू करते हैं एपिसोड के शुरू में एक खूपसरत फ्लाइंग बोड पर श्याओयान खूली हावा की मजे लेने लगते हैं लेकिन उतने में ड्रामा प्रिंचेत जीयान कहती है ट्यानिया सिटी अभी तक आया क्यों नहीं श्याओयान मुझे बहुत भोक लगी है तभी श्याओयान कहता है ब्रादर श्याओयान यह जोंग्जों का मैप है जो मेरे फैमिली द्वारा रिकॉर्डेट है तभी वो देखकर श्याओयान कहता है बेशक जोंग्जों कॉंटिनेंट बहुत एक्स्ट्रा ओर्डिनरी है लेकिन शीनलन मुल्रूप से वहां का पावर्फुल पोर्सिस क् शीनलन कहती है जोंग्जों में हुमेन फोर्स को रफली डिवाइट किया गया है एक पैलेस पे और एक टावर दो ट्रैक्ट्री गेरेंज और फोर शीफवेंग बेजिन में से एक हौल सोल हौल है यानि दा सोल रियल्म जहां सोल पैलेस लोकेटेट है और वो जोंग्जों म के साथ आपका 37 की आगरा है लेकिन जब तक आपके पूरा इस्टन ना आए उनसे कॉम्पिट करने के लिए तब तक आपको पैशन रखना होगा तब ही वो संगर श्यावियन थोरा शान्त होता है क्योंकि सोल पहले सुनते ही उसे पास्ट याद आया था और वो बहुत गु पूसता है कि टू स्प्रिंग थ्री भैली और शिफंग पैविलियन किसे रिफर करते हैं चाहां शीनलन कहती है ट्यान मिंग और हुआ ये दो सेक्ट का भी जोंग जों में काफी भारी मत्रा में इंफ्लूएंच है और जहा तक बात है शांगो की तो वो सब क्लेशियर भैल में भी श्यावियन को बताती है और उसी करण उसे शीवंग वे बिलियन कहा जाते है और वहां शीनलन की कहना था कि वहां का फोर्स भी बहुत स्ट्रोंग है तो उन्हें प्रोवक ना करने में ही भलाई है तभी वो सुनकर श्यावियन कहता है कि चौंग जो तो सच में इतने सारे बॉर्ट आखिरकार यहां खरी क्यू है उतने में एक परचे कहता है कौन हो तुम लोग क्या तुम्हें टीर्निया सीटी का रूल मालूम नहीं है जाक्श यावियन कहता है मैं यहां फिर्स टाइम आया सो सोरी मुझे रूल मालूम नहीं है जो सुनकर कुछ तेसियाव या उनके सामने प्रकट होके pressure release करता है जिसे guard का हालत्वत होता है और उनका डर को विधकeeHepassenikति सा हुधCrash बात ये है कि space door अभी के लिए temporary close है और मेरा low house उसका मरमत के काम पर लगा हुआ है और मैं उम्मिद करता हो आप मुझे माफ कर दोगे चाहा श्यावयन उसे पूस्ता है मरमत में कितना दिन लगेगा चाहा वो जबाब देता है वो तो मुझे नहीं पता तब ही श्यावयन उसे cool look देता है जो देकर वो डर के मारे कहता है तब तक आप city में rest कर सकते हो जब भी काम होता है मैं आपको inform कर दूँगा और साथी वो person कहता है कि मेरा ancestor कुछ powerful logo को बुलाया वर्म hall को ठीक करने के लिए और उसके लिए बहुत high reward भी है तो आप लोग चाहो तो कुछ कर सकते हो तबी उतने में जीयन चिलाती है मुझे भूग लगी है जहाँ श्यावयन कहता है कि तो फिर चलो पहले कुछ सप्लाइस को उठा ले दे है और फिर चारो सिटी पहुंच जाते है चाहाँ जीयन बस खाने की ओर पर ही है तो वो आगे खाने के लिए जाती है और तबे श्यावयन बी लाइक तुम्हारा एल्डर्स ने तुम्हें तमिज नहीं सिखाया तो मैंने थोरा बहुत सिखा दिया जो देखकर सारे लोग हैरान होके कहने लगता है कि इसका तो किसमा दी खराब है जो वो लीटिल वीच से भीर गया और उतने में वोलर की श्यावयन को ब चैनल उनीका फेमिली का है और लो फेमिली एंसेस्टर फाइब इस्टार डोजों जितना पावर पुल है और तभी वोलर की गुस्सा होके कहती है तुम लोगों का उंगली एक एक करके कटवा दूंगा ग्रानपा को कहके जो सुनके श्यावयन रिये करता है कितनी गंदी सो और तभी लो एंसेस्टर कहता है तुम सब कितने लोगों जो मेरे लो फेमिली को सिरियसली नहीं लेते हो तभी ग्रानपा को देखकर वो बहुत खुश होके नाटक करना शुरू करती है कि उन लोगों ने मुझे मारा ये वो बगेरा बगेरा उतने में एंसेस्टर गुस्स को कह दिये जब बरे ही ऐसे हो तो छोटे से क्या ही उम्मीद रखना और तभी एंसेस्टर सोचता है डो जोंग ये लगी तो फायर है इसका पावर समुझ से चरा भी कम नहीं है और फिर एंसेस्टर इस पावरफुल गुरूप को देखकर सोचता है इनका ओरीजिन क्या है और अभी वर्म हल को रिपेरिंग की जरूरत है तो फाइट करना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि दे आर डैम स्ट्रोंग तो एंसेस्टर उन्हें ग्रीट करता है और कहता है आज का इंसिडेंट मिस अंडरस्टेंडिंग के बज़ा से हुआ है जो सुनकर उनके ग्रेंड डोट कहता है इस बार बहुत दोस्त आया ऑपकोर्स वर्म हॉल के लिए बट इस बार वर्म हॉल का प्रोब्लेम सोटा बिल्कुल भी नहीं है जिसके चलते बहुत से डोजोंग को एक साथ चाहिए उसे ठीक करने के लिए जिसके लिए मैं इस गर्ड को मदद के लिए पूस्ता जहां फेरी श्यावयान के ओर देखता है जहां श्यावयान एंसेस्टर से कहता है कि रिवर्ट क्या होगा तबी एंसेस्टर ये करता है ये तो अच्छा इस गुरूप का लीडर ये टाई हुआंग लर्का है और फिर एंसेस्टर फास्ट उन्हें सस्ता रिवर्ट यानि इ दिल करना चाहते थे जहां श्यावयन वो डिल ठूक रहा के आगे बढ़ने लगते हैं जहां एंसेस्टर कहता है मानो या ना मानो लेकिन दूर दूर दूरता कोई इस पर चैनल नहीं है बट श्यावयन उनके तरफ घंटा भी नहीं देखता और दूसरी तरफ एंसेस्टर के पास और कोई चारा ना होने के कारण वो कहते हैं अगर वोलर की ओर्म होल को रिप्यार करने में मदद करती है और मरमत अच्छे से हो जाती है तो मैं सेवेंथ लेवल मैजिक को रिवर्ट दूंगा तभी वो चारों रूख जाते हैं और श्यावयन सेवेंथ स्काई पॉजन स्कर्पियन ड्रागन बीष्ट का डिबन करता है जाँ एंसेस्टर कहते है यह तो अक्स्रीमली रियार एक एंशियन बीष्ट है और 7 लेवल तो मेरे पस बिल्कुल भी नहीं है जो सुनके श्यावयन थोड़ा उदास होता है उतने में एंसेस्टर कहता है लेकिन मेरे लो फ इंचेंज होता है और एंसेस्टर सबको लेकर फॉर्मेशन प्लाटफरम पर आ चाते हैं जहां हन फेमिली से दो और एल्डर आये हुए हैं और जिने एंसेस्टर ने बुलाया जा एंसेस्टर उनका इंट्रेडक्शन चारों से करवा दोनों बुढ़ा तुरा गमंडी होने ल आती है और तब जाके दोनों बुढ़ा हैरान होगे कहने लगते हैं डो जोंग और फिर एंसेस्टर दोनों को कहता है चारों को एक साथ चार क्रिस्टल पर पावर एपलाई करना होगा और मैजिक सर्कल को जिन्दा करना होगा लेकिन ध्यान से अगर कुछ उचिनिच होता ह तो याद रखना ये बहुत बड़ा डिजस्टर खरा कर सकता है उदने में सभी पावर एपलाई करना शुरू कर देता है और क्या ही प्यूटीपुल और एस्टेप बाई स्टेप आ अगया आना शुरू कर देथा है चो कि आप देख सकते हो और वक्त के साथ साथ सभी लेकिन दोनों आपस में प्लोटड करके, पावर्स को अपलाई करना बन्त कर दे देे। और उसी करन वहां तबाही आना शुरू होता है क्योंकि वहां एक डार्क सरकल क्रिएट होता है जो व्हुत होल के तरह हार चीज को अंदर खीचना शुरू कर देता है सबसे पहले वहां करमा हीड होता है क्योंकि वो पहले उन दोनों बुड़े को ही खीचना शुरू कर देता है और उसके बाद उच्जाल में श्यावयान, शीयान और शीनलन भी पर जाती है और उन्हें उस हाल में देखकर पॉजन फेरी बहुत परिशान होती है क्योंकि श्यावयान को वो चीज कीशते ही चली चाती है बट वो बार बार दोनों को मौत के मुझसे वापस ले आता है यार वो देखने में बहुत शानदर था बट सैट श्यावयान वहां से पूरे तरह निकल नहीं पालते है और जिसके चलते फेरी अकेले पूरे जीजान ल होता है जहां एंसेस्टर प्रोमिस के अनुसर उन्हें उनका रिवर्ट दे देता है जो श्यावयान भी ऑपेंड करके वेरिफाई भी कर लेता है और उतने में एंसेस्टर उन्हें एक स्पेस बोर्ट भी गीप्ट करता है चोकि इस पेस चैनल पर बहुत स्मूध चलेगी और साथी बहुत मेडिसिन भी और शुक्रिया की तौर पे क्योंकि उन्होंने काफी मदद किया एक डिजस्टर आने से रोका और अगर फेरी वहां ना होता तो वहां बहुत बड़ा डिजस्टर खरा हो जाता और तभी शियावयान भी उन्हें ग्रीट करके शिप पर सब के साथ एंट्री मारता है न्यू एडबंचर के लिए जहाँ ये एपिसोड खतम होता है तो आप कॉमेंट करके बताओ आपको ये एपिसोड कैसा लगा बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक बाई